क्या इत्तेफाक रखते हैं आप सुरेंद्र वर्मा जी की बातों से? बताएं।
सर्वप्रथम तो आपको और आपके दर्शकों को मेरा नमस्कार।
जी।
इस लोकप्रिय चैनल में किस प्रकार से कांग्रेस के मेरे मित्र झूठा वाक्य प्रस्तुत कर रहे हैं, शर्म आती है। ये बताते हैं कि पीएम आवास कहाँ गया। अरे 5 साल से पीएम आवास नहीं बना पाए आपका मंत्री टीएस सिंहदेव, पंचायत एवं ग्रामीण विकास विभाग से इस्तीफा देता है। शर्म आनी चाहिए आपको झूठ बोलने के पहले। गरीबों का राशन खा गए, 16 लाख व्यक्तियों का अगर प्रधानमंत्री आवास कोई खाया है तो ये कांग्रेस पार्टी खाई है। ये दो दो घर देते थे, उसमें भी नाम लगाते थे इंदिरा आवास। ये किसी व्यक्ति विशेष की गुलामी की पार्टी है। और जब मेरे देश में एक लोकतंत्र में चुनी हुई सरकार केंद्र में बैठती है, मोदी जी सबसे पहले अगर कोई घोषणा करते हैं तो मेरे chhattisgarh के लिए, मेरे देश के लिए, उन गरीबों के लिए pradhanmantri awas yojana की घोषणा करते हैं। और दुर्भाग्य है कि यहाँ कांग्रेस की जब सरकार बनती है तो उस पैसे को खा जाती है। इनका खुद का मंत्री बोलता है, दूसरा क्या बोलेगा।
दिनेश जी, आपने काफी चीजें बताई कांग्रेस के बारे में, राज्य शासन के बारे में, लेकिन कहीं ना कहीं लगातार कांग्रेस भी आरोप लगा रही है कि आपने केंद्र से जो मिलने वाले फंड्स थे, जैसे जीएसटी का बार बार नाम लिया जाता है या बताया जाता है हमारे जो केंद्र से जो फंड्स आने के थे सरकार के, वो केंद्र सरकार ने राज्य शासन को नहीं दिया, जिसके कारण योजनाओं का क्रियान्वयन नहीं हो पा रहा है। तो कहीं ना कहीं ये तकलीफ आ रही है राज्य सरकार को केंद्र सरकार के कारण। क्या सोचना है आपका?
शुक्ला जी, एक चीज मैं आपके माध्यम से ही इनसे पूछना चाहूंगा।
जी।
झूठ बोलने में तो कांग्रेसियों को महारत है, ये तो पूरे देश जानता है, इसीलिए इनकी क्या स्थिति हो गई है देख लो, कुछ राज्य में ये सीमित हो गए हैं।
जी।
झूठ और फरेब की पार्टी कांग्रेस पार्टी है। इनके खुद के, अब भ्रष्टाचार की बात करूं, ये कौन सी पार्टी है? सौम्या चौरसिया क्यों जेल में है, मुख्यमंत्री साहब की सेक्रेटरी, थोड़ा मेरे कांग्रेस के मित्र बता देंगे। समीर बिश्नोई क्यों अंदर है जेल के अंदर, मेरे कांग्रेस के मित्र बता देंगे। माइनिंग के सचिव थे, आज जेल के अंदर है। और माइनिंग डिपार्टमेंट अगर किसी के पास है तो मेरे chhattisgarh के मुख्यमंत्री भूपेश बघेल के पास है। आज आपने कल मीडिया में देखा है, आप ही के मीडिया ने प्रसारण किया है, 508 करोड़ का महादेव ऐप घोटाला। ये सट्टेबाजों की सरकार हो गई है। ये क्या बात करेंगे, ये मात्र भ्रष्टाचार करने आए थे, गांव का विकास करने, मेरे गरीब का विकास करने नहीं आए हैं।
जी, एक मिनट बस उनका ले लो
गरीबों का विकास तो अगर किसी ने किया है तो भारतीय जनता पार्टी ने किया है, जिसने पूरे देश में प्रधानमंत्री आवास बनाया।
एक।
लेकिन दुर्भाग्य है कि एक भ्रष्ट सरकार इस प्रदेश में बैठती है और मेरे 16 लाख गरीबों का आवास खा गई है।
जी।